नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम रुपेश और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Bihar Technical यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूँ SBI net banking का यूजर नेम और password को फॉरगेट कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप भी SBI net banking का यूजर नेम और password को भूल गए, उसको रीसेट करना चाहते हैं, फॉरगेट करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अभी तक आप अपने यूट्यूब चैनल को, Bihar Technical यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस तरह का और भी हेल्प वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को सुविधा का नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
SBI net banking का password और यूजर नेम को फॉरगेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन से या लैपटॉप कंप्यूटर से किसी भी नेट ब्राउजर को ओपन करना है और आपको सर्च में सर्च करना है ऑनलाइन SBI. इतना ही लिखने के बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है। सबसे पहला जो लिंक मिल रहा है जहाँ पर लिखा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा। पर्सनल बैंकिंग के अंतर्गत आपको लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों SBI net banking में लॉगिन होने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि हमसे यूजर नेम password मांग रहा है। तो फ्रेंड्स, हमें यूजर नेम password पता नहीं है, भूल गए। तो यूजर नेम और password को फॉरगेट करने के लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, forget user name slash login password. तो आपको इस पर क्लिक करना है जहाँ पे लिखा हुआ forget user name slash login password. जिसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, इस पर आपको क्लिक करना है और इसमें से आपको सेलेक्ट करना है कि आप क्या फॉरगेट करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप IRCTC का यूजर नेम password दोनों भूल गए हैं तो सबसे पहले आपको यूजर नेम को फॉरगेट करना है, यानी कि यूजर नेम को आपको पता करना है। तो इसमें से आपको सेलेक्ट करना है फॉरगेट यूजर नेम। इसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना CIF नंबर डालना है जो कि आपके पासबुक पर लिखा होता है। इसके नीचे आपको अपना कंट्री को सिलेक्ट करना है, इंडिया हम सेलेक्ट करते हैं। इसके नीचे आपको जो बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे डालना है। इसके नीचे यहाँ पे कैप्चा जो यहाँ दिख रहा है इमेज में, इस कैप्चा को यहाँ पे डालना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हम अपना CIF नंबर डाल दिया हूँ। इसके नीचे कंट्री सेलेक्ट है। इसके नीचे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर को डाल दिया हूँ। इसके नीचे यहाँ पे कैप्चा को डाल दिया हूँ जो यहाँ पे इमेज में दिख रहा है। इसके बाद आपको नीचे सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपके जो बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर एक OTP जाएगा और यहाँ पे आपको OTP को डालना है। OTP को डाल देने के बाद में नीचे आपको कंफर्म के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपका यूजर नेम शो हो जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और फिर जो आपके बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर भी मैसेज चला जाता है जिसमें यूजर नेम लिखा होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक हमें यूजर नेम पता चल चुका है। तो अपना SBI net banking का यूजर नेम को कहीं पे नोट करके रख लेना है ताकि आप इसको दोबारा से भूले ना। दोस्तों, हमें IRCTC का यूजर नेम पता चल चुका है। अब हमें password को फॉरगेट करना है। password को फॉरगेट करने के लिए फिर से आपको यहाँ पे आना है। मैं आप सबको शुरू से ही दिखा देता हूँ, IRCTC शुरू से ही दिखा देता हूँ। आपको होम पेज पर आ जाना है। पर्सनल बैंकिंग के अंतर्गत लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है।
यहाँ पे आपको कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको फिर से क्लिक करना है, जहाँ पे लिखा forget user name slash login password. जहाँ पे लिखा forget user name slash login password, आपको इस पर ही क्लिक करना है। फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है और इसमें से आपको सेलेक्ट करना है फॉरगेट माई लॉगिन password, क्योंकि फ्रेंड्स हमें password फॉरगेट करना है तो आपको password वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। फॉरगेट माई लॉगिन password को आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना SBI net banking का यूजर नेम डालना है, इसके नीचे अपना अकाउंट नंबर डालना है, इसके नीचे कंट्री आपको सेलेक्ट करना है, इसके नीचे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर को डालना है, इसके नीचे डेट ऑफ बर्थ डालना है, इसके नीचे यहाँ पे कैप्चा डालना है जो यहाँ पे इमेज में दिख रहा है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हम अपना SBI net banking का यूजर नेम डाल दिया हूँ। अभी हमने पता किया था यूजर नेम को। इसके नीचे अपना अकाउंट नंबर को डाल दिया हूँ, इसके नीचे मैं कंट्री सेलेक्ट कर लिया हूँ, इसके नीचे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर को डाल दिया हूँ, इसके नीचे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दिया हूँ, इसके नीचे यहाँ पे कैप्चा डाल दिया हूँ जो यहाँ पे इमेज में दिख रहा है। इसके बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपके बैंक पर रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा और यहाँ पे आपको ओटीपी को डालना है। ओटीपी को डालने के बाद नीचे आपको कंफर्म के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों password को सेट करने के लिए यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिया गया है। तो फ्रेंड्स यदि आपके पास में एटीएम कार्ड है, एटीएम कार्ड के थ्रू password को आप रीसेट करना चाहते हैं तो आपको इसको सेलेक्ट करना है सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन को। यदि आपको अपना प्रोफाइल password याद है नेट बैंकिंग का तो आपको इसको सेलेक्ट करना है सेकंड वाले ऑप्शन को। यदि आप ब्रांच के थ्रू करना चाहते हैं तो आपको नीचे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, सबसे नीचे वाले ऑप्शन को। तो फ्रेंड्स हमारे पास बैंक का एटीएम कार्ड है तो यहाँ पे हम सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं जहाँ पे लिखा है यूजिंग एटीएम कार्ड डिटेल्स। इसके बाद आपको नीचे सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों आपके बैंक के साथ में जितने भी एटीएम कार्ड इशू हुआ होगा यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो जो एटीएम कार्ड एक्टिवेट है फिलहाल में उसके सामने आपको टिक करना है यहाँ पे और नीचे आपको कंफर्म के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना डेबिट कार्ड का डिटेल फिल करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना एटीएम कार्ड का वैलिडेट यहाँ पे डालना है, मंथ और ईयर। इसके नीचे कार्ड होल्डर का नाम डालना है, यानी कि जो आपके एटीएम कार्ड पे नाम लिखा है वही नाम डालना है। इसके नीचे आपको अपना एटीएम पिन डालना है। इसके नीचे यहाँ पे कैप्चा को डालना है जो यहाँ पे इमेज में दिख रहा है। फ्रेंड्स जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हम अपना एटीएम कार्ड का डिटेल फिल कर दिया है। यहाँ पे एटीएम कार्ड का वैलिडेट मंथ और ईयर। इसके नीचे हमारे एटीएम कार्ड पे जो नाम लिखा वो नाम मैं डाल दिया हूँ। इसके नीचे एटीएम पिन जो चार नंबर का होता है वो पिन मैं डाल दिया हूँ। इसके नीचे यहाँ पे कैप्चा को डाला हूँ जो यहाँ पे इमेज में दिख रहा है। इसके बाद आपको प्रोसीड के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा समय के लिए वेट करना है।
इसका तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको password क्रिएट करने का ऑप्शन आ चुका है। तो फ्रेंड्स जो आप अपना SBI net banking के लिए password बनाना चाहते हैं, क्रिएट करना चाहते हैं, वो password आपको नीचे डालना है। इसके नीचे कंफर्म password में सेम password को डालना है। फ्रेंड्स यदि आपको पता नहीं है कि password किस तरह का होना चाहिए तो मैं आप सबको बता दूं, आपको जो password बनाना है उसमें स्मॉल लेटर भी होना चाहिए, कैपिटल लेटर भी होना चाहिए और न्यूमेरिक भी होना चाहिए, जैसे कि 1 2 3, और स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। सभी मिलाकर आपको password बनाना है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर स्क्रीन पर दिख रहा है। तो फ्रेंड्स जो मैं password बनाना चाहता हूँ उस password को यहाँ पे डाल दिया हूँ। इसके नीचे कंफर्म password में उसी password को दोबारा से डाल दिया हूँ। इसके बाद आपको नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, your login password has been reset successfully, यानी कि फ्रेंड्स हमारा password सक्सेसफुली रीसेट हो चुका है। फ्रेंड्स यहाँ तक हमें SBI net banking का यूजर नेम भी पता चल चुका है और हमने password भी सेट कर लिया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप SBI का नेट बैंकिंग का password और यूजर नेम को फॉरवर्ड कर सकते हैं या सेट कर सकते हैं।
दोस्तों आप योनो में लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन से Yono sbi एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहला ऑप्शन है एग्जिटिंग SBI कस्टमर, आपको इसको टिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपके जो बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर वाला सिम है वो कौन सा सिम है। तो यहाँ पे आपको बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर वाला सिम को सेलेक्ट करना है। फिर आपको नीचे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। परमिशन मांगे तो सभी परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद आपको कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको प्रोसीड के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर आपको अपना SBI net banking का यूजर नेम डालना है, इसके नीचे password आपको डालना है। दोस्तों हमने अभी अभी यूजर नेम और password को फॉरवर्ड किया था, वही आपको यूजर नेम और नीचे password को डालना है। यूजर नेम और password को डाल देने के बाद नीचे आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा और यहाँ पे आपको ओटीपी को डालना है। ओटीपी को डाल देने के बाद में नीचे आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। दोस्तों यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन टिक है, आपको नीचे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको छः नंबर का एम पिन सेट करना है। दोस्तों यहाँ पे छः नंबर का एम पिन इसलिए सेट करना है, जब भी आप योनो एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा तो आप यही छः नंबर का पिन डालकर आप लॉगिन हो सकते हैं। तो जो आप एम पिन सेट करना चाहते हैं ऊपर डालना है और नीचे री इंटर एम पिन में दोबारा से डालना है उसी पिन को। इसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको ओके के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद Yono sbi एप्लीकेशन का होम पेज ओपन हो जाएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यदि आप योनो पर और वीडियो देखना चाहते हैं, जिससे कि योनो से पैसे ट्रांसफर कैसे करते हैं, मोबाइल रिचार्ज कैसे करते हैं, तो मैं इस सेपरेट वीडियो को बना चुका हूँ। उस वीडियो को आप देख सकते हैं। उस वीडियो को लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सबको वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो के रिलेटेड कोई डाउट प्रॉब्लम या आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। Thanks for watching this video. Have a nice day.